नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर तो आज हम बात करेंगे डियलेट एक्जाम 2020 लेकर काफी वैरल हो रही है उसको भी जरह दोस्तों हम देखेंगे इस वीडियो में लेकिन लेकिन एक और बड़ी अप्डेट उसको जरा देखते हैं कि आप लोग पेपर की टेंसन फिलाल ना लें जी या दोस्तों बहुत से बच्चे जो पेपर की टेंसन में जिनको बुखार आरा खासे जुखाम हो रहा है तो टेंसन फ्री होकर आपको पढ़ाई करना है जी या दोस्तों हो सक है कि हम प्रमोट हो जाए लेकिन ऐसा हुआ नहीं तो फिलाल दोस्तों जिन बच्चों की बैक है उनको एक्स्ट्रा पढ़ाई की जरूरत पढ़ेगी अगर आपने पढ़ाई में कहीं पर भी लापरवाई की तो फिर से दोस्तों आपकी बैक लग सकती तो देखे आप को कबसे मिलेगा देखे का इसा आपको बतादे लाल जो आपका एडमिट कार्ड है वो क्पॉलेज में आज तो नहीं मिला 26 अक्टूबर को लेकिन या 29 अक्टूबर को यह आपको एडमिट कार्ड आपके हाथों में पहुँच जाएगा 28 अक्टूबर तक दोस्तों पूरी उमीद है कि कल हो सकता है कि कुछ कॉलेजिस में कल भी बुलाया गया त्यार हो जाएगे पेपर के लिए ठीक है डिलेट प्रथम 23-34 समेश्टा परिच्छा की डेट सीट 2020 अगर अभी तक दोस्तों आपने एकजाब की डेट सीट को डाउनलोड नहीं किया है तो उसका लिंक भी हम नीचे कमेंट बॉक्स में दे रहे हैं उसको एक बाइड डाउनलोड करना जरूर है देखे हम आपको कुछ बाते बतारा चाहते हैं काफी बच्चे इस बात को लेकर confused भी है उसको भी हम देखेंगे क्या सरकार लेकी बड़ा फैदला जी अब उस तो सिच्चक भरतियों को लेकर बात होगी कि क्या सरकार एक बड़ा फैदला ले सकती है चुकि इस समय क्या आए कि डिरेट के काफी शात्रों की मांग है कि भाई नहीं भरती जलते जल निकल जाए देखिए वो छात्रा ऐसी मांग इतलिये कर रहे हैं न कि 18 बैच और 19 बैच बाहर हो जाए देखिए जो बच्चे पास हो जाते हैं भाई वो भी चाहते हैं उनको competition थोड़ा कम मिले तो यह मांग हो रही है तो कैस पर सरकार कोई फैतला लेने वाली है उसको भी हम discuss करेंगे और आपको बताते हैं अगर आप एक सही तरीके से पढ़ाई करेंगे तो definitely एक दिन पढ़कर भी मतलब सब कुछ clear कर सकते हैं अगर सही तरीके से किये तो और यहां से डाउनलोड करें आपको एड्मिट कार्ड तो दोस्त इसका लिंक हम नीचे आपको कमेंट बोक्स में देने वाले हैं फिलाल दोस्त आप college ID के माधिम से अपना एड्मिट कार्ड डाउनलोड कर पहेंगे मतलब यह मत सुझेगा कि आपको पास और दोस्त नमर से अपको आपको एड्मिट कार्ड मिल जाएगा यह बैठ को सबी को समान रूप से पढ़ना आप जी हां दोस्तों टाक्ति कास दिशातरों को मेंसज़ें सारे थे वह बच्चे में में क्या कह रहें आपको बता थेब किसी भी समिस्टर कि तयारी कर रह रहें First semester या Do Co, आप बेखर की भाइजए वजेट ऊसंतेट में रहें जो वं आपकोर्ट तेयारी कर रहें तो बच्चे क्या फोकसे किए इन। जो बच्चे Second semester दिखित देख दूत ही जब आप पहले दिन का paper देने जाते हैं तो होता क्या है ना कि जैसे आपका पहला paper पांच नॉवमर से शुरू हो रहा है ठीक है आपके सामने date seated second semester की वैसे 210 का भी paper होगा semester का भी होता है कि आप पांच नॉम्मर का जो आपका पूरा दिन जाता पढ़ाई करने में वो पहला सब्जेक्ट ही जाता है क्योंकि आपको पता एक दिन में आपके दो पेपर होगे दूसरा दोसरा प्रारंबिक सिछा के नवीन प्रियास होगा तो आपका जो पूरा फोकस हो जाएगा पांच नॉम्मर को किस पर होगा ये पहला पेपर पर ठीक है गलती आप कर जाएंगे प्रारंबिक सिछा के नवीन प्रियास तो गाइस आप ऐसे जितने भी सब्जेक्ट आरा जैसे आप पहले सिकेंड पेपर को अच्छे से तियार करेंगे उसके बाद दोसरा दिम का पेपर होगो तो आप इसमें समाजी कध्यान को अच्छे से देखेंगे थोड़ा हाथ मूँ पानी पीते हैं तो 10-15 मिनट आपको यही बरबाद होते हैं उसके बाद क्या होता है कि आप 5 मिनट पहले क्लास में इंटरी कर जाते हैं तो आपको पास समय कितना मिलता है यह सोचे आपको न कि अगर आपको सिर्फ 45 या 40 मिनट मिलेगा तो आप उसमें करना है कि आज की ही डेट में आप पहले अपने प्रारंबिक सिच्छा की नवीन प्रास को अच्छे से पढ़ लेंगे क्योंकि जब आप वर्तमान बार्सी समाज इवां प्रारंबिक सिच्छा का पेपर दे कर बाहर निकले तो थोड़ा बहुत मतलब रिलाक्स होने का टाइम हो थोड़ा फ्री होने का टाइम होने तो होगा न यह भागते भागते आके फिर शुरू हो गया कि आर पेपर होने वाला एक गंटे मारे एक गंटे माप ज़्यादा कुछ पढ़ नहीं पाएंगे सिर्फ रिवीजन ही हो सकता है इसको ज़रा ध्यान रिखिएगा उसी तरह सामाजी के द्यान के पेपर को आप पहले से पढ़ कर जाएंगे ठीक है न देखें आपको पांच नॉम्बर को कौन सा सब्जेक्ट पढ़ना अगर हम सेकंड समेश्टर की बात करें तो उस दिन दोस्ता आपको पूरा दिन सिर्फ वर्तमान भार्ती समाजी को प्रारम्बिक सिछा को देना है लेकिन आज 26 अक्टूबर अगर आज इस वीडियो को देख रहे हो तो सभी बच्चे 26 अक्टूबर को इस टॉपिक को क्लियर कर ले खतम कर ले देखें होता ना कि यह करके आप सब कुछ खतम करेंगे तब ही तो कुछ होगा हमने क आज आज आज़ा होता आप से कि गड़ीत और इंगलीस को दोस्तों आप टाडे 1 गंटे का समय दीजै कि पढ़ेंगे तब ही तो टेंसन दीचे का आप पढ़ते हैं ने? सिर बोलेंगे टेंसन ओरी, तेंसन ओरी, कैसे होगा? क्या होगा? देखे पेपर कठिन नहीं आता है इस बात को आपको ध्यान में रखना है DLN का पेपर देने जारे हैं दोस्तों कोई आप सुपर टेट का पेपर नहीं देने वाले है या UP टेट का की बहुत कठिन बना दिया जाए कि छात्रों को फेल करना इनका कोई लच्छी होता है ऐसा नहीं है अगर दोस्तों आप खीक ठाक सही मैनत कर जाएंगे तो फिर DLN में आपकी कभी बैथ नहीं लगने वाली एक बात और आपको बता दे कुछ बच्चों की सवाल थे कि डिलेट 2019 बैश की बच्चों की सवाल था क्या अभी से से केंड यर की पीर जमा हो रही तो इसका आधर दोस्तों बहुत बड़ा वाला नहीं जी हां दोस्तों जब तक आपका फस्त यर या सेकेंड समिष्टा का पीपर नहीं हो जाता तब तक आप से भी कोई पैसा लिया नहीं जारा भले आपको कॉलेज वाले भाई फ्राइवेट वाले होंगे तो जानते हैं थोड़ा बहुत गुंड़ा गर्दी दिखा सकते हैं पैसा कि च Coconut सेले फिस ले सकने लेकिन अवरी बहुत कॉलेज ईसने किसी बी स mikä ने हरो गिप्र किसा नहीं और फीज य जा रहीया तो आपको सबसente आप लोग को बे मतलत के ज़्यादा पैसे खर्शोंगे, जी चीज के पैसे नहीं लगते तो उस चीज के आपको पैसे देरे भी नहीं है, ठीक है, तो अब दोस्तो PNP लेटेस्ट अपडेट को भी हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे, ठीक है बाकी डेलर 17, 18, 19 बैच के अब देट तो होती रहेगी, तो चली का और बात दोस्तो, हमने क्या-क्या आपको बता दिया, इसको जरा ध्यान में रखिएका पहले नहीं तुस्वेर परसान होंगे, जो भी आपका दोती ये प्रस्नपत रोजी कि एक दिन में आपके दो पेपर या तीन पेपर होते हैं, पहले दिन आपको दो पेपर होगा, तो दोस्तो आप सेकेंड वाला जो पेपर है, उसके लिए समय आप नहीं दे पाएंगे, क्योंकि रात में आप वर्दमान भारती समाग पढ़ेंगे, तभी तो सुभी इसका पेपर दे पाएंगे न, तो इसका ध्यान रखिएगा, फि तो dealet result.com पर जा सकते, इस पिलिक देख लिजे, deletresult.com इस पर दोस्तो आप जाईए, और आप अपने काम की जितनी भी note source होगी न, जितने मिलिंक से हैं, आपको डारेक्ट मिल जाएंगे, ठीक है, बाकी काभी बार होता, mobile से आपका कुछ हो गया, कोई लिंक आपके पास साइटिक हो गई, तो कहां से मिलेगा, तो इस website के मात्यम से आप देख सकते हैं, फिलाल आपको टेंसन मत लीजे paper की, और जो दोस्तो एक काप भी viral हो रही थी है, परिच्छा रद हो सकती है, cancel होगा, तो ऐसा बिलकुल मिलेगे, ठीक है, परिच्छा रद को लेकर, आप 28, 28 या 29 सक्टूबर को आपके पास admit card आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि देखे काफी colleges के message आ गयते, admit card को लेकर इसका region क्या होता है, कि उनको पैसा ची होता है, कुछ उका लोग वाले नो ये बोला कि 500 रुपे लेकर आना, admit card लेकर जाना, कोई 100 रुपे बोल देता है, मतलब य नहीं देना है, हाँ, हो सकता है कि एगर आपकी first year की कुछ fees बाकाया हो, जैसे 41,000 आपकी fees है, कुछ बच्चे 20,000 रुपे देकर admission लेते हैं, सोचे है, scholarship पाजाएगी तो हमारा manage होगा, तो हाँ देखें, उनसे college वाले पैसे ले सकते हैं, वो एक अलग matter है, क्योंकि वह उनक practical fees के नाम पर भी दोस्तो हो सकता है कि आपको परिसान किया जाए, तो फिलाल अभी practical की fees भी जमान नहीं हो रही है, तो भी आप साउधान लेगा, लेकिन कुछ colleges में practical हो भी गया है, तो ठीक है, वो formalty वाला एक practical था, तो करा लिया गया है, यह सब की हैं दोस्तों, बाकि लिंक होगा नीचे आपको हम दे देंगे, फिलाल आपको बता दे कॉलेज आइडी से इस तिर्फ डाउनलोड हो सकता है, आप लोग अपनी आइडी से इसको डाउनलोड नहीं कर पाएंगे, कुछ बच्चे होते ने, जो जुगाड़ वाले होते, जिनके घर का कॉलेज होत लेकर और इंग्लिस को लेकर परिशान इसी को दिन रात पढ़ रहे हैं, और दोस्तों बाकी जो सब्जेक्ट देख रहे हैं उसमें भी बैक आती है, तो क्या करना है कि बाकी अगर आपके सारे सब्जेक्ट इस ट्रॉंग होगे, तभी तो आप गड़ित और इंग्लिस को पर उसे रहेंगे, तो सत्या नास हो सकता है, ठीक है, तो उमीद करेंगे दोस्तों आप लोग को वीडियो समझ में आई होगी, आपको कड़ित और अंग्रीजी या संस्क्रत के लावा सभी वीजियो पर बराबर फोकस करना है, बाकी आप दोस्तों आज ही आपको लग जार पोगा और आपकी बिल्कुल आसान आसान विश्यों में बैक है, आपको बता दे, काफी बच्चे सामाजी कद्यर में हर साल फेल होते हैं, ठीक है, जब दोस्तों आगर टोटल बच्चों में 54,000 बच्चे फेल वेते हैं, सेकेंड येर में दोस्तों, आपको बता दे, 2018 जाता 54,000 को पार कर गए थी, उसमें सामाजी के दिन में फेल होने वाले शात्रों की संक्या भी बहुत ही जाता थी, ठीक है, इंगलिस में घडिस में तो बच्चे बैक आई थी, उसके बाद सामाजी के दिन में भी ठीक ठाक बैक आ गई थी, तो गाईस, अभी से आपको इ stay connected, have a nice day.